Hello friends, good morning, welcome back to my new blog. कैसे हैं आप सभी? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो सुबह के करीब साढ़े दस बजे के आसपास का टाइम है और आज अपने ब्लॉग की स्टार्ट मैंने तो थोड़ा सा लेट किया है और सुबह के सारे काम जितने भी थे वो सारे निपट चुके हैं, बस रह गए थे कपड़े, तो कपड़े भी धुल चुके हैं और धूप करके रखा है। मतलब बीच बीच में धूप करता है छुप गया और बीच बीच में मतलब बादल टाइप से हो जाते हैं। तो बारिश का तो कल से भी नहीं, कल से नहीं हुई है, तो बारिश के तो लगता नहीं कि बारिश होगी और गर्मी ना बहुत ज़्यादा है, बारिश नहीं होती। और जब बारिश होती है उसी टाइम थोड़ा सा मौसम ठीक रह, रहता है। इसके बाद फिर मतलब गर्मी वाला ही हो जाता है। और इस टाइम की गर्मी ना कुछ ज़्यादा ही गर्मी लगती है, जैसे अप्रैल मई जून के अलावा इस टाइम की ना गर्मी थोड़ा सा अलग ही रहती है। चलिए जल्दी से कपड़े फैला देती हूँ और फिर चलते हैं लंच बनाने के लिए। मुझे साफ़ करने थे थोड़े बहुत कंबल, जैसे कि हम लोग डेली ओढ़ते हैं ना जो कंबल को, तो उनको भी मुझे साफ़ करना था। पर पहले तो मौसम ठीक नहीं था और फिर ख़राब, फिर मतलब जब बाद में अच्छा हुआ तो फिर इस टाइम तक फिर नहाने के बाद ना कोई भी काम करने का मन नहीं करता है, कपड़े वपड़े धोने का तो खास कर नहीं करता, और इसीलिए आज मैंने छोड़ दिया है। अब कल देखती हूँ।
गुड इवनिंग। तो अभी शाम के बज चुके हैं चार और जो थोड़े बहुत बर्तन थे तो मैंने साफ़ कर लिए हैं। तो अभी थोड़ी देर मतलब देर पहले ही बर्तन मैंने धुले हैं। तो आज ना दोपहर में ज़्यादा कुछ मैंने बनाया नहीं था, बस सुबह मैंने वीडियो शूट किया, इसके बाद सीधे अब मैं आप लोगों से मिल रही हूँ। और ज़्यादा कुछ सुबह मैंने खिचड़ी बना लिया था तो वही रखी हुई थी, तो सब लोग उसी में काम चल गया। फिर बच्चे दोपहर में थोड़ा सा चुटपुट खाना बन गया ना, तो उसी में काम चल गया था हमारा। तो ज़्यादा कुछ वीडियो फिर शूट नहीं हो पाई, सीधे सुबह से मैं आप लोगों से शाम को मिल रही हूँ अब। तो थोड़ा बहुत मुझे अभी काम है kitchen में, जो मैं राशन लेके आई थी ना, तो उनको मैंने कंटेनरों में फिल नहीं किया था। जो चीज़ें ख़त्म हो गई हैं या थोड़ी बहुत है तो उनको मैं फिल करूँगी अभी फ़िलहाल। तो चलिए आप लोग ऐसे ही बने रहिए वीडियो में, मैं मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद। जो भी राशन वासन मुझे डालना है मैं वो मतलब निकाल के लेके आती हूँ। साथ में अभी कपड़े डाले हुए हैं छत में, वो भी मुझे निकालना है। और आज ना धूप बहुत अच्छी करके रखा है। पहले तो सुबह टाइम नहीं किया था, नहीं तो मुझे कंबल वम्बल साफ़ करने थे तो मैं कर देती, बाद में धूप हुई तो कंबल वम्बल वाला जो काम था वो छूट गया। देखते हैं अगर कल करेगी धूप, कल होगा धूप तो फिर मैं कल <clears throat> धुलूँगी। और दोपहर में आई हुई सब्ज़ी तो ये बैग में रखी है, इसको भी मुझे अभी टोकरियों में निकालना है। तो चलिए बने रहिए वीडियो में, मिलते हैं थोड़ी देर के बाद।
तो यहाँ पास मैंने सारी चीज़ें फिल कर दी है, खासकर लौंग, इलायची, बड़ी इलायची, ये सारी चीज़ें जितनी भी हो गई तो सारी फिल करके मैं और कंटेनर्स को ना ऊपर टा रख देती हूँ। तो मैंने सारा शूट किया था वीडियो पर, पता नहीं किसी किसी दिन ना वीडियो अपने आप बहुत तेज़ हो जाती है, सब वॉइसिंग करते हैं, फिर थोड़ा सा डिफरेंट हो जाती है, पता है उसको समझ में नहीं आता, फिर वो वीडियो को ना कट करना पड़ता है। तो मुझे ना इसमें से दो तीन मिनट की वीडियो कट करना पड़ा, तो जिसके कारण मैं वो सब नहीं दिखा पाई, जैसे कंटेनर को मैंने फिल किया। बाकी ये चीनी अभी मैं ऐसे ही रख दूँगी, क्योंकि मेरे पास जो इस चीनी वाला कंटेनर है उसमें ऑलरेडी करीब दो के जी के आसपास चीनी होगी, तो इसको मैं ऐसे ही रख दूँगी, जब उसकी ख़त्म हो जाएगी तो फिर उसमें डिब्बे में फिल कर दूँगी। तो चीनी लाने का रीज़न ये था कि थी मेरे पास तो भी मैं लेके आऊँगी, कभी कभी होता ना ख़त्म हो जाती है तो फिर चीज़ें एक दो चीज़ें लेने के लिए मार्केट नहीं जा पाते, तो पहले से कौन सी ख़राब होने वाली चीज़ें है कि ख़राब हो जाएगी तो फिर इसको फेंकना पड़ेगा। तो आप इसको ना कभी भी तक भी रख सकते हो, ख़राब होने वाली चीज़ है नहीं, तो इसीलिए मैंने ज़्यादा लेके आई हूँ, स्टोर कर दूँगी, इसको रख दूँगी, बाद में काम आएगी। इसके बाद खाना बनाने की तैयारी में लग गई हूँ। तो यहाँ पास मैंने लेके रखी हूँ कद्दू, तो इसकी सब्ज़ी बनानी है, तो थोड़ा सा मैंने आधा कट कर लिया, आधा मैंने रख दिया है। इसमें मैंने दो आलू भी मिला के बनाऊँगी, क्योंकि बच्चों को ना थोड़ा सा आलू जब तक ये सब्ज़ी में ना रहे ना पसंद नहीं आती है, और इसकी ना सब्ज़ी वैसे भी बच्चे पसंद नहीं करते ज़्यादातर खाना, तो अगर इनको खिलाना है तो आलू ना इसमें डालनी पड़ेगी। तो ना बहुत ही सॉफ्ट कद्दू था, तो इसको क्या किया है ना मैंने कि इसका जो छिलका होता है उसको नहीं निकालूँगी, ऐसे ही धुल के और मैं बना लूँगी, साथ में आलू कट करूँगी। और बस ये मयंक अभी नहा के आया है, और करीब टाइम बताएँ तो सात पंद्रह सात बीस के आसपास का टाइम रहा होगा, ज़्यादा टाइम नहीं था। मैंने दाल रख दिया चने के बन बनने के लिए और कद्दू की सब्ज़ी। तो आज के खाने में बस यही है। और एक साइड में तब तक मैं सब्ज़ी में तड़का लगा देती हूँ, दूसरी साइड दाल बन जाएगी, फिर उसमें भी तड़का लगा दूँगी। सब्ज़ी बन गई है और इसको मैंने एक बाउल में निकाल लेती हूँ और इसी कढ़ाई में मैं तड़का लगा दूँगी दाल का, ताकि ना कढ़ाई भी दूसरी गंदी ना हो। जितने बर्तन गंदे करेंगे ना उतने ज़्यादा धुलना तो अपने को ही है, धुलने वाला तो कोई दूसरा आने वाला है नहीं। तो जितने कम बर्तन गंदे किए जाएँ उतने अपने लिए अच्छे हैं। तो यहाँ पर दाल में तड़का लग चुका है और दाल ना मैंने थोड़ी सी ही बनाई है, ज़्यादा नहीं, मतलब जितना कि ख़त्म हो जाए। और एक साइड मैंने सब्ज़ी बन गई है, इसको मैं धनिया पत्ती मैंने डाल दिया है। अगर दाल बनती है मिक्स दाल, जैसे कि उड़द की हो गई, मूंग की हो गई ना, तो दाल फिर जल्दी मतलब ख़त्म हो जाती है। और जिस चने की बनाते हैं ये दाल भी बच्चे ज़्यादा खाना पसंद नहीं करते, तो थोड़ा सा ही मैंने बनाया। इसके बाद नेक्स्ट मॉर्निंग का हाँ, नेक्स्ट मॉर्निंग है और यहाँ पास मैं बना रही हूँ बच्चों के लंच में ले जाने के लिए आज मैगी। तो पहले मैंने पानी डाल दिया, अच्छे से बॉयल कर लिया, उसमें थोड़ा सा तेल डाल दिया था और अब डाल दिया मैगी और इसको ना अस्सी परसेंट कुक कर लेना है मैगी को, पूरी नहीं कुक करना है क्योंकि फिर अजीब से ना चिपचिपी हो जाती है। तो अस्सी परसेंट कुक करना है और एक साइड मैंने रख दिया है चाय बनने के लिए। तो जब तक थोड़ा सा पकती है तब तक मैं अपना दूसरा काम करते हैं। इंडक्शन में मैंने रख दिया था दूध पकने के लिए और ध्यान नहीं गया ना, थोड़ा सा दूध गिर गया तो वही मैं साफ़ कर रही थी यहाँ पास और फटाफट से ना बनाते हैं। तो यहाँ पास ना अदरक मेरी ख़त्म हो गई है तो मैंने चाय में एक इलायची ही डाल दिया है बस। और अदरक ना कल जो सब्ज़ी लेके आए थे इनको मालूम नहीं था कि नहीं है, नहीं तो अदरक लेके आते हैं। तो अब देखते हैं एक से दो दिन, क्योंकि सब्ज़ी भाजी आ गई है तो डेली डेली कोई मार्केट जाता नहीं, तो देखते हैं आ जाएगी तो आ जाएगी, नहीं तो एक आध दो दिन इलायची से काम चलेगा। तो चलिए ये करीब करीब पक गई है, इसको मैंने निकाल के छान दिया एक मतलब टोकरी में और थोड़ा सा ऑयल डाल के उसको मिक्स कर दिया मैगी में ताकि आपस में ना चिपके ना, और ठंडे पानी से अच्छे से उसको वॉश कर दिया था, धो दिया था मैगी को, क्योंकि एकदम गर्म ना रहे, ठंडी हो जाए। इसके बाद आलू प्याज मैंने यहाँ पास पहले ही कट कर लिया था क्योंकि आलू डाल के मुझे बनाना है मैगी बच्चों के ले जाने के लिए। तो प्याज मैंने डाला, तो प्याज को भी ज़्यादा नहीं पकाई हूँ, हल्की सी मैंने उसको मतलब रोस्ट किया और इसके बाद उसमें आलू डाल दी हूँ और थोड़ा सा नमक डालूँगी सिर्फ दो चुटकी के करीब, ताकि जो आलू है ना जल्दी से गल जाए, टाइम ना लगे। तो थोड़ी सी जैसे आप लोग देख सकते हो कि हाथ से ही मैंने डाला थोड़ा सा एकदम नमक और इसको ढक दूँगी, गैस थोड़ा सा स्लो कर दूँगी ताकि आलू अच्छे से पक जाए। और मैगी ना आपस में एक भी नहीं चिपकी थी, नहीं कभी कभी होता है ना ज़्यादा कुक करने से आपस में चिपक जाती है। तो चलिए बच्चों को छोड़ के मैं आ गई थी और पूजा के लिए यहाँ पास से फूल भी तोड़ती लेके जा रही हूँ। तो वो जिस दिन आती हूँ छोड़ने बच्चों को ना उस दिन मैं पक्का लेके जाती हूँ। तो वो डेली मैं सूट नहीं करती हूँ, बीच बीच में किसी किसी दिन का मैं यहाँ की थोड़ी सी ना क्लिप ले सूट कर लेती हूँ। तो यहाँ पास मैंने इसके फूल तोड़ लिए हैं, अब तोड़ लेते हैं गुड़हल के। तो गुड़हल के भी फूल ना अच्छे से, क्योंकि तीन दो तीन दिन से मैं नहीं आ रही थी, बच्चों को छोड़ने ये आ रहे थे, तो मैं जैसे नहीं आती तो नहीं तोड़ती, पर बहुत सारे लग गए थे तो ज़्यादा नहीं, मैंने तीन चार यहाँ से तोड़ लिया है। और एक ये फूल है, मुझे नहीं पता इसका नाम क्या है, ये भी बहुत अच्छा फूला हुआ था, तो दो यहाँ से मैंने तोड़ लिए क्योंकि बाकी के ना तो अपने से तोड़ के और झड़ गए थे, तो यहाँ से मैंने दो फूल यहाँ से तोड़ लिए बस। चलिए।
बच्चे जा चुके हैं स्कूल और आते आते पार्क से ना फूल भी तोड़ के लेके आई हूँ। बस इस ब्लॉग को ना यहीं पास में ख़त्म भी करूँगी। आज का ब्लॉग कल से चल रहा है और फ़िलहाल अभी मैं इसको यहीं पास ख़त्म कर देती हूँ। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से कल।